बच्चे का जन कैसे होता है? normal delivery के नाम से डरती हैं और घबर आती हैं इसलिए जरूरी है कि हम जाने कि आखर normal delivery में हुटा क्या है? इसमें कौन से जोखिम होते हैं? क्या सच में इसमें कोई खतरे वाली बात होती है? नormal delivery में कटना समय लगता है? आज इस वीडियो में हम इनी सारे सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे चलिए शुरू करते हैं वीडियो अगर आप पहली बार माँ बनने वाली है तो नॉर्मल डिलिवरी में तकरीबन 7-8 गंटे का समय लगता है वहीं अगर यह आपकी दूसरी डिलिवरी है तो डिलिवरी में कम समय लग सकता है यह इस बार पर निर्वर करता है कि आपकी गर्भाष्य ग्रिवा यानि की आपकी सर्वैक्स कितनी फैली हुई है नॉर्मल डिलिवरी में लगने वाले समय के बारे में जान लेने के बाद अब बारी है यह जानने की कि नॉर्मल डिलिवरी होती कैसे है। और अकेले बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, अपने साथ किसी ना किसी को जरूर रखना चाहिए, साथ ही अपने डॉक्टर से संपर कर अस्पताल जाने की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, आपको हर तीन से पांच मिनट में संहुचन यानि की कॉंट्रैक्शन होता है, आ आपको अस्पताल जाने में तेरी नहीं करनी चाहिए, अगले दौर में आपका गर्भार्शे ग्रिवा 10 सेंटीमिटर तक खुल जाती है, इस चरण का दर्द लंबे समय तक लगाता रहता है, इस दौरान बच्चेदानी से म्यूक्स प्लाक बाहर निकल जाता है, जिससे ल ये संकुचन 45-60 सेकंड तक हो सकता है, लेकिन कभी-कभी ये समय बढ़कर डेड़ मिनट या उससे जादा भी हो सकता है, ये दर्द तेज होता है, ऐसे में महिला को जोर लगाते रहना चाहिए, शिशु के बाहर निकलने के प्रकुरिया 3-5 गंटे तक चलती है, ये चरण 20 20 मिनट से 2 गंटे तक रह सकता है, नॉर्मल डिलिवरी में बच्चे का चैरा मा की बीट की ओर होता है, गरभासे का निचला हिस्सा धीरे धीरे जादा खुलने लगता है, जब योनी से बच्चे का सर दिखने लगता है, तब डॉक्टर योनी के मुख को बढ़ा करने के लि भासे से बाहर कैसे आता है, लेकिन जब दो ही चरण में शिशु बाहर आ जाता है, तो फिर डिलिवरी के थर्ड स्टेज, यानि की तीसरे चरण में क्या होता है, चलिए जानके है, तो दोस्तों तीसरे चरण में होता ये है कि इसमें गरभनाल पूरी तरह से योनी से बाहर डिलिवरी के बाद गर्बनाल को मईला के शरीर से निकाल लिया जाता है क्योंकि यह नाल युश आसे लक्षन न के रहे जाए तो रेंद क्सिपनी नार्मल दिलिवरी होगी यह नहीं तो क्या हैं ये लक्षणा ये जानते हैं प्रिग्मेंसी के 34 से लिखर 30 वे सब्ता में बच्चे का सर नीचे की तरफ आने लगे तो ये नॉर्मल डिलिवरी की संभावना को बढ़ा देता है बच्चे के नीचे की ओर आने से महिला को उठने बैटने और चलने फ़र्णे में परिशानी होने लगती है ये भी नॉर्मल डिलिवरी का एक लक्षण हो सकता है गर्वश्था के दौरान जरूरी है कि आप वोश्टत्त्तों से भरपूर बैलंस्ड डाइट लें विटमिन सी युक्त चीजें जैसे कि संतरा और नीम्बू को अपने डाइट में शामिल करें इसके अलाबा केल्शियम युक्त भोजन पर भी खासा ध्यान दे डॉक्टर की निगरानी में रहकर महिला केल्शियम की गोलियों को भी ले सकती है शरीर में खून की कमी ना हो इसके लिए महिला को आइरन युक्त चीजें ज़ादा ज़्यादा भोजन में शामिल करनी चाहिए तो दोस्तो आज हमने नॉर्मल डिलिवरी के बारे में बहुत कुछ जान गया आज के वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक शेयर करें ऐसे ही important और knowledge वाले वीडियो के लिए इस चैनल को subscribe और facebook पेज को follow ज़रूर करें Thanks for watching